कोईलांचल प्रचेत्र आईजी असीम विक्रांत मिंच गाज बागमारा आगमन हुआ बागमारा SDPO कार्याले पहुँचकर कई मामलों में समिक्षा की मौके पर धनबाद SSP संजीव कुमार, ग्रामीन S.P. रिस्मा रमेशन मौजूद रही उपस्तित अधिकारियों के साथ लंबे चले समिक्षात्मक कारवाई के बाद पत्रकारों से बादचीत में जानकारी देते हुए आईजी महोदे ने कहा कि वारसिक निरिक्षन की कड़ी में आज बागमारा SDPO कार्याले का निरिक्षन किया गया जिसमें कई अभी लेखों के संधारन कांडों की समिक्षा बर चर्चा की गई साथी कई सारे प्रकिर्या को लेकर कई निर्देश भी दिये गए वहीं पत्रकारों द्वारा पूछे गए धनबाद जिले में गैंग्स के बढ़ते वारदात से चुड़े सवाल पर आई जी ने कहा कि इन मामलों में धनबाद पूलिस लगतार कारवाई कर रही है कई अपरादी जेल भेजे जा चुके हैं अगर ऐसा कोई गीरू फिर स्वे सक्रिय हो रहा है तो प्रसासन इस पर तदपरता से कारेकर नकील कसेगी एक इंस्पेक्शन के लिए आज यहां पर बागमारा अनुमंडर पूलिस पतादीकारी के कारेले में आये हुआ था बैसिकली जो एनुवर इंस्पेक्शन होता है उसमें हम लोग जो यहां पर बहुत सारे अभिलेक होते हैं उनके संधारन को लेकर के कांड़ों की समिक्शा और जो बहुत दूसरे अन्य जितनी भी पूलिसिंग के जो दूसरे आस्पेक्ट्स है उसको लेकर के विभिन निर्देश दिये जाने के लिए यह प्रक्रिया होती है तो आज बागमारा अनुमंडर पूलिस पतादीकारी क इंस्पेक्षिन था मेरे द्वर्ण साथ मया पर स्पे और ब्रायमिन इस पी दिसात में पत्टेत है देकि वुद्धा आज जो यहां पर आने का जो मेरा प्रयोजल था इंस्पेक्शन था लेकिन उससे हीटर जो आप सवाल पूछ रहे हैं उसपर लगातार काम हॉआ है यह लगातार कारे हो दनबाद में ऐसा हमेशा ही रहा है इस तरीके से कुछ ना कुछ गिरो आपस में संगड़ी तो करके के एक्स्टोर्शन मांगना या फिर पैसे का डिमांड करना या फिर डराने थमकाने का काम लेकिन यह भी रहा है कि लगातार पुलिस के द्वारा काम भी किया जाता रहा है और अगर इस तरह के कोई नए ग्रूप आते हैं तो उस पर भी करवाई होगी उसी तरीके से